अधिक सीधा साधा होना भी ठीक नहीं है, क्योंकि सीधे पेड़ को अक्सर ही काट लिया जाता है और टेड़े पेड़ो को छोड़ दिया जाता है कपड़ों की मैचिंग बिठाने से सर्फ शरीर सुन्दर दिखेगा रिष्टों वहालातों से मैचिंग बिठा लीजे पूरा जीवन सुन्दर हो जाएगा कभी पीट पीछे आपकी बात चले तो घबराना मत क्योंकि बात तो उनी की होती है जिनमें कोई बात होती है किसी की गरीबी देखकर रिष्टा मत तोड़ना क्योंकि जितना मान सम्मान गरीबों के घर मिलता है उतना अमीरों के घर पर नहीं खुशी से संतुष्टी मिलती है और संतुष्टी से खुशी मिलती है परंतु फर्क बहुत बड़ा है खुशी थोड़े समय के लिए ही संतुष्टी देती है और संतुष्टी हमेशा के लिए खुशी देती है सच्चाई के राह पर चलना फायदे की बात होती है क्योंकि उस राह पर भीड बहुत कम होती है कोहरे से एक अच्छी बात सीखने को मिलती है जब जीवन में रास्ता ना दिखाई दे रहा हो तो दूर तक देखने की कोशिश भी अर्थ है एक एक कदम चलते जाओ रास्ता खुलता जाएगा इंसान के दुख के दो प्रमख कारण है पहला दूसरों से अत्यदिक अपक्षा करना और दूसरा खुद को कम से कम बदलने की कोशिश करना सत्य की खुआश होती है कि सब उसे पहचाने और जूट को हमेशा डर होता है कि कोई उसे पहचान न ले शब्द ही जीवन को अर्थ दे जाते हैं और शब्द ही जीवन में अनर्थ कर जाते हैं। मैं हमेशा मासूम होने की कोशिश करता हूँ। लेकिन ये जिन्दगी और समय प्रति दिन समझदार बनाए जा रहे हैं। हम क्या करते हैं? इसका मात्व कम है। किंतु उसे हम किस भाहों से करते हैं इसका मात्व बहुत है मीठी जबान, अच्छी आदते, अच्छा वेवहार और अच्छे लोग हमेशा सम्मानित होते हैं आप देखते हैं कि ईश्वर सिर्फ उन्हीं लोगों की मदद करता है जो कड़ी मेहनत करते हैं यह सद्धान्त बहुत स्पष्ट है अवसर और सुर्योदय में एक ही समानता है देर करने वाले इन्हें हमेशा खो देते हैं अच्छे वेवहार का आर्थिक मूल्य भले ही ना हो लेकिन अच्छा वेवहार करोडों दिलों को खरीदने की ताकत रखता है गहरी बातें समझने के लिए गहरा होना जरूरी है और गहरा वही हो सकता है जिसने गहरी चोटे खाई हो विकल्प बहुत मिलेंगे मार्ग भटकने के लिए लेकिन संकल्प एक ही है मनजल तक जाने के लिए मनुष्य को सर्फ दो महान अध्यात्मिक चीजों की आवशक्ता होती है पहला दूसरों की गलतियों को भूलना और दूसरा अपने अंदर अच्छाई लाना जीवन में इतना महत्व नहीं रखता कि आप शालिरिक रूप से कितने ताकतवर हैं जितना कि आपका मानसिक रूप से मजबूत होना मैनत बस उनहरी चाबी है जो बंद भविश्य के दरवाजे भी खोल देती है एक दिन तुम जागोगे और पाओगे कि उन चीजों को करने के लिए समय नहीं बचा जो तुम हमेशा से करना चाहते थे इसलिए जो भी करना है अभी कर लो लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं या उतना महत्त पूर्ण नहीं जितना कि आप अपने बारे में क्या सोचते हो कोई लक्ष्य मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं हारा वही जो कभी लड़ा नहीं लोग जितना समय दूसरों को समझाने में लगाते हैं, अगर उसका आधा समय भी खुद पर लगाएं तो जीवन में कहीं आगे निकल सकते हैं। जिन्दगी के किसी मोड पर अगर कुछ एहम फैसले करना है तो हमेशा अपने दिल के सुनो। बेशक वह लेफ्ट में होता है लेकिन उसके फैसले हमेशा राइट होते हैं। को बंद कर देते हो तो तुम्हें बदनाम करना शुरू कर देती है। चिराग कैसे अपने मजबूरियां बया करें। हवा भी जरूरी है और डर भी उसी से है। आप आज डाल मटोल करते हुए कल की जिम्मेदारियों से नहीं बच सकते। चीजे उन तक भी आ सकती हैं जो सिर्फ और सिर्फ इंतजार करते हैं पर उतनी ही चितना की कुशिश करने वाले लोग खुशी से छोड़ देते हैं। जब इनसान को कोई चीज बिना महनत के या असानी से मिल जाती है तो वह उसकी असली कदर नहीं कर पाता। अगर तुम उस वक्त मुस्कुरा सकते हो जब सफलता तब तक नहीं प्राप्ट कर सकते जब तक आप में सफल होने का साहस ना हो। जीवन को केवल पीछे की तरफ देख कर समझा जा सकता है इसलिए जीने के लिए आगे बढ़ना जरूरी है। कभी भी दूसरों को ना आके क्योंकि आप यह नहीं जानते कि वह जीवन मे आपको किसी चीछ से डर लगे तो उसे कभी अपने उपर हावी मत होने दो बलकि उस पर हमला करके उसे खत्म कर दो। सफलता के खुशी मनाना अच्छा है पर उससे जरूरी है कि आप अपनी असफलता से सीख ले अच्छा काम करते रहो कोई सम्मान करे या ना करे बहुत एक दुनिया में हर चीज के पीछे भागते रहते हैं। और वह यह पता लगाना भूल जाते हैं कि सबसे महान खजाना तो उनके ही भीतर है। मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है। लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता। परिशानी में कोई सलाह मांगें तो सलाह के साथ अपना साथ भी देना। क्योंकि सलाह गलत हो सकती है साथ नहीं। तमाशा लोग नहीं हम खुद बनाते हैं अपनी जिंदगी का। हर किसी को अपनी खमजोरी बता कर। फूक मार कर दिये को बुझा सकते हैं अगर बत्ती को नहीं क्योंकि जो सुगंद फैलाता है उसे कोई बुझा नहीं सकता। काटों पर चलने वाले अपनी मन्जिल पर जल्दी पहुंचते हैं क्योंकि काटे कदमों के रफदार बढ़ा देते हैं। ट्याग के बिना कुछ भी पाना संभव नहीं है क्योंकि एक सांस लेने के लिए भी पहली सांस छोड़नी पड़ती है। याद रखो तुम गिरोगे तुमें उठाने वाले हाँच से जादा तुम पर हसने वाले चहरे होंगे। खुश रहना हो तो अपनी फितरत में एक बात शुमार कर लो, ना मिले कोई अपने जैसा तो खुद से प्यार कर लो, जिनके उपर जिम्मेधारियों का बोज होता है, उनको रूटने और तूटने का हक नहीं होता, भीड में खोने से अच्छा है, एकांत में खो जाएं, वक् पर फल हमेशा मीठे आते हैं, काइनात की सबसे खुबसूरत चीज एहसास है, जो दुनिया के हर इनसान के पास नहीं होता, कितना भी पकड़ लो, फिसलता जरूर है, ये वक्त है साहब, बदलता जरूर है, जो आप से जलते हैं, उनसे गरना कभी न करें, क्योंकि ये वही लोग हैं, जो यह समझते हैं, कि आप उनसे बहतर हैं, उस जगह पे हमेशा खामोश रहना, जहां दो कौड़ी के लोग अपनी हैसियत के गुनगाते हैं, दुनिया की कोई भी परिशानी, आपके सहस से बड़ी नहीं होती, यदि किसी काम को करने में डर लगे, तो ये कहेंगे, या सोच कर जीवन जीते हैं, भगवान क्या कहेंगे, क्या कभी इसका विचार किया, जो इनसान हार के डर से कभी आगे नहीं बढ़ता, वो इनसान जीवन में कभी काम्याब नहीं हो सकता, जब तक आप अपनी समस्याओं एवं कठिनाईयों की वज़ा दूसरों क को मानते हैं, तब तक आप अपनी समस्याओं एवं कठिनाईयों को मिटा नहीं सकते, अगर आप सही हो, तो कुछ भी साबित करने की कोशिश ना करो, बस सही बने रहो, गवाही खुद वक्त देगा, कमाओ, कमाते रहो, तब तक कमाओ जब तक महंगी चीज सस्ती ना लगन जीवन में तीन मंत्र हमेशा याद रखो, आनंद में वचन मत दीजे, क्रोध में उत्तर मत दीजे, अर्दुख में निरने मत लीजे, अगर जिंदगी में सुकून चाहते हो, तो लोगों की बातों को दिल से लगाना छोड़ दो, सबर इंसान के पास एक ऐसी चीज है, जि आग लगी हो सीने में, कितना भी पकड़ो, फिसलता जरूर है, ये वक्त है साहब, बदलता जरूर है, कुछ भी असंभव नहीं है, हम जो सूच सकते हैं, वो कर सकते हैं, और हम वो भी सूच सकते हैं, जो आज तक नहीं सोचा, दुनिया में इंसान को हर चीज मिल जाती है, सर्फ अपनी गलती ही नहीं मिलती, जो अपनी जिन्दगी में कुछ पाना चाहते हैं, वो समंदर में भी पत्थरों के पल बना लेते हैं, किसमत को और दूसरों को इलजाम क्या लगाना, जब सपने हमारे हैं, तो कोशिशे भी, तो हमारी ही होनी चाहिए, जो लोग सफर मे अकेले चलने का होसला रखते हैं, एक दिन खाफिले उनके पीछे चलते हैं, गलतियां इस बात का सबूत हैं, कि आप रियास कर रहे हैं, हीरे को परखना है, तो अंधेरे का इंदजार करो, दूप में तो काज के टुकड़े भी चमकने लगते हैं, मंजल चाहे कितनी भी उ उची क्यों ना हो दोस्तो, रास्ते हमेशा पैरो के नीचे होते हैं, लाखो किलोमेटर की यात्रा एक कदम से ही शुरू होती है, प्रते एक अच्छा कारे पहले असंभव नजर आता है, हमेशा अपना बेस्ट करो, जो तुम अभी बोते हो, उसकी फसल बाद में काटते हो अगर तुम दर्द सेने को तयार हो, तो सफल होने को भी तयार हो जाओ, निरने लेना और असफल हो जाना, इससे एक बात तो स्पष्ट है, कि आप उस भीड का हिस्सा नहीं है, जो असफल होने के डर से निरने ही नहीं ले पाते, आत्म बिश्वास हमेशा हमारे पास होता ह उसे मैसूस करने के लिए सिर्फ हमें वरतमान में जीने का भ्यास करना है, सभी जानते हैं, सभी में एक जैसी योग्यता नहीं होती है, लेकिन हमारे पास अपनी प्ततिभा को विक्सित करने के समान अवसर होते हैं, बिना मक्सद के जिन्दगी उस कोरे लिफाफे की तरह ह जिस पर मंजल का पता ना लिखा हो तो वो कहीं नहीं पहुँचता जिन्दगी बहुत हसीन है कभी हसाती है तो कभी रुलाती है लेकिन जो जिन्दगी की भीड में खुश रहता है जिन्दगी उसी के आगे सर जुकाती है बिना संघर्ष के कोई महान नहीं बनता पत्थर पर जब तक चोटना पड़े तब तक पत्थर भी भगवान नहीं बनता उड़ने में बुराई नहीं है आप भी उड़े लेकिन उतना ही जहां से जमी साफ दिखाई देती हो जिंदगी में कठिनाई आएं तो उदास ना होना क्योंकि कठिन करदार अच्छे आक्टर को ہी दिए जाते हैं जिंदगी में आप कितने बार हारें ये कोई माईने नहीं रखता है क्योंकि आप जीतने के लिए पैदा हुए हैं फैसला लेने से पहले सोचो, समझो और सभाल करो, लेकिन एक बार फैसला ले लिया तो फिर हर हाल में उस पर डटे रहो आपका आने वाला कल कैसा होगा, या इस बात पर नर्भर करता है कि आज आप अपने बारे में क्या सोचते हैं जिन्दगी आसान नहीं होती है, इसे आसान बनाना पड़ता है, कुछ अंदाज से, कुछ नजरंदाज से